नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Rohitash यादव। आज एक ही सवाल है सबका, सर मार्केट नीचे क्यों जा रहा है, इसको रोको, क्यों जा रहा है नीचे? देखो साहब, ये किसी को क्लियर नहीं है कि क्यों जा रहा है। crypto market है, कभी भी नीचे चला जाता है, कभी ऊपर चला जाता है, और आज तक ये किसी को समझ में नहीं आया। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मार्केट में चल रही हैं जिनका इंपैक्ट मार्केट पर पड़ रहा है, वो चीज़ मैं बताता हूँ। शिबा इनु में सबसे ज़्यादा इंपैक्ट नजर आ रहा है। देखिए बाकी चीज़ें तो डेढ़ परसेंट दो परसेंट ऐसा ही गिरी है, लेकिन शिबा इनु जो है साढ़े तीन चार परसेंट तक नीचे गिर चुका है जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ। उसके आगे पीछे कितना गिरा होगा वो मैं नहीं कह सकता, लेकिन जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तक बता रहा हूँ, तब तक ये तीन चार परसेंट ये नीचे गिर चुका है, यानी कि ग्यारह की सीरीज में पहुंच चुका है। तो चलो वन बाई वन कारण जानने की कोशिश करते हैं और कौन से टोकन ऐसे टाइम पर भी अभी ग्रीन में है या ऊपर हैं वो भी बताता हूं। तो यहां पहले लेते हैं पहला कारण मार्केट नीचे जाने का, वो निकल के आ रहा है Mt.Gox की तरफ से, जो ये एक exchange था, हैक हुआ था और इसका जनवरी में भी काफी अच्छा खासा एक वो रहा था पीछे के साहब इनको रिटर्न करना है, क्योंकि जो हैक हुआ था अब वो कुछ बिटकॉइन इनको वापस भी करने हैं। अब वो वापस करने हैं तो वो 10 तारीख से लेकर और 30 सितंबर तक का इनका टाइम है जब ये वापस करेंगे। तो ये कहो कि एक साथ ये भी वापस कर रहा है, ऐसा नहीं है। 10 तारीख से भाई स्टेप बाय स्टेप थोड़ा थोड़ा ये वापस करेंगे, और वो भी वापस करेंगे तो ऐसा नहीं कि जिनको मिलेगा वो सबके सब बेच देंगे। भाई देखिए यहाँ ये तो हो सकता है कि उनको जिस टाइम पे ये हैक हुआ था उस टाइम बिटकॉइन का प्राइस बहुत नीचे था, मिनिमम था, और आज की डेट में तो बहुत ऊपर जा चुका है, उनको कहते हैं कि करोड़ों रुपए बन चुके हैं। तो उनमें से हम ये मान लेते हैं कि हो सकता है कि 20% लोग सेल कर भी सकते हैं, लेकिन क्या है कि ये मार्केट में थोड़ा सा नेगेटिव ज्यादा बात हो गई। लेकिन ये तो पहले से अंडरस्टूड था कि भाई Mt.Gox को मार्च से ये चीज अपनी वापस रिटर्न करनी है इन्वेस्टर्स को, लेकिन मार्केट में ये पैनिक थोड़ा सा हो गया और अब हो गया है तो इसमें और भी कई चीज, वो कहते हैं आग में घी डालने के बराबर काम हो जाता है। दूसरा है वॉयजर। वॉयजर का मैंने आपको I think परसों मैंने अपडेट दिया था शिबा इनु के ऊपर कि शिबा इनु को जो है वॉयजर सेल कर रहा है। इसके वॉयजर के पास ये एक बैंकरप्ट लैंडर प्लेटफॉर्म था जो बैंकरप्ट यानी कि दिवालिया हो चुका है, और इसके पास लगभग 8 ट्रिलियन शिबा इनु टोकन्स हैं। अब 8 ट्रिलियंस में इसने धीरे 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 800 बिलियन के आसपास जो है इसने सेल कर दिया है, और स्टेप बाय स्टेप ये 200-300 बिलियन ट्रिलियन ये करता रहता है। तो इस तरीके से ये एक तरह से शिबा इनु में इंपैक्ट ज़्यादा आ रहा है। लेकिन अब चूंकि देखिए इसको फंड की जरूरत है तो शिबा इनु नहीं, इसके पास और भी होल्डिंग्स हैं तो ये और भी बेच सकता है। तो यहाँ सबसे ज़्यादा जो कबाड़ा होगा ना वो शिबा इनु का ही करेगा। एक तरह से शिबा इनु का जानी दुश्मन फिलहाल कौन है, वॉयजर। अब ये वॉयजर और क्या क्या गुल खिलाएगा देखते जाते हैं। तो फिलहाल दो कारण तो ये हो गए जो चल रहे हैं।
तीसरा है साहब ये Coinbase के सीईओ, ये और ब्रायन साहब पता नहीं क्या क्या करते रहते हैं, ये रोज एक कमेंट छोड़ रहे हैं कि साहब हम भाई एक बार बोल दिया आपने हम BUSD को डीलिस्ट कर रहे हैं, मतलब कर रहे हैं कि भाई को तो हमारे पास जो है इनकी लिक्विडिटी का कोई हिसाब किताब ठीक नजर नहीं आ रहा है, इस वजह से हम इसको डीलिस्ट कर रहे हैं। ठीक है, आपने डीलिस्ट करना है कर दीजिए, आपने तारीख भी घोषित कर दी है कि हम तेरह तारीख को इसको अपने यहाँ से डीलिस्ट कर देंगे, इसका पेयर खत्म कर देंगे। अब पेयर खत्म कर देंगे तो क्या यहाँ सीजेड binance चुप बैठने वाला है? नहीं, वो भी कुछ ना कुछ तो ऐसा करेगा कि साहब Coinbase के लिए कोई आफत हो सकती है। यही तीन न्यूज ऐसी चल रही हैं जो मार्केट में थोड़ी पैनिक क्रिएट कर रही हैं। बाकी और कोई भी मैक्रो या माइक्रो ऐसी कोई न्यूज नहीं है जिसकी वजह से ऐसा लगे कि मार्केट में ये फट फैल रहा है। हाँ, थोड़ा सा जो है आपका स्टॉक मार्केट जरूर हल्के से रेड जोन में है, तो मे बी उसका इंपैक्ट भी हो सकता है। लेकिन क्या है कि उतना नहीं होना चाहिए जितना अचानक से सब रेड हो गया है। लेकिन हम यहाँ ये भी नहीं कहेंगे कि अचानक सबको धराशायी हो गया है, धराशायी जैसी चीज कुछ भी नहीं है। यहाँ आपके लिए अपॉर्चुनिटी भी है। देखिए, जो लॉन्ग टाइम होल्डर हैं उनके लिए कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है। लॉन्ग टाइम होल्डर पहले से ही इन्वेस्ट करके बैठा हुआ है, उसके पास पैसा नहीं है बिल्कुल भी। लेकिन जो प्रॉफिट बुक करते हैं बीच बीच में, उनके लिए ये अपॉर्चुनिटी है कि आपके लिए बाइंग की पोजीशंस बनती है। फिलहाल बीटीसी आपका जब मैं वीडियो बना रहा हूं तेईस हजार तीन सौ नब्बे डॉलर के आसपास चल रहा है, तो बहुत ज्यादा गिरावट नहीं है। आप ये कहोगे बहुत ज्यादा गिरावट आ गई है, अभी ऐसा नहीं है। लेकिन अगर इन न्यूज का इंपैक्ट रहेगा तो आपका देखिए बाईस हजार आठ सौ इसके बाद। लेकिन जो मेन है, जो जहां पर वॉल्यूम ज्यादा है, जहां इसको सस्टेन मजबूती से करना चाहिए, वो आपका बाईस हजार पांच सौ का टारगेट है आपके लिए। कि रुकने को बाईस हजार आठ सौ पर भी रुक सकता है, लेकिन वहां पर उतना ज्यादा वॉल्यूम नहीं है। देखिए, मैं तो चीजों को वॉल्यूम से देखता हूं, मैं हमेशा मार्केट कैप से देखता हूं, मेरे लिए वो जरूरी है। जब पैसा ही नहीं होगा तो कोई भी चीज कहीं भी नहीं रुक सकती, आप कितना भी कुछ भी समझ लीजिए। मैं बहुत सिंपल तरीके से एक ही चीज को समझना चाहता हूं और समझता भी हूं कि भाई पैसा है तो सब कुछ है, पैसा नहीं है तो कोई भी चीज कहीं भी नहीं रुक सकती। हम ग्राफ में कहीं भी दिखा दें उसको। लेकिन मुझे ये खूब अच्छी तरह पता है कि बाईस हजार पांच सौ पर अच्छा खासा बीटीसी के पास वॉल्यूम है, तो यहां पर यह सस्टेन करेगा, रुकेगा जरूर। लेकिन बाईस हजार आठ सौ पे भी एक बार को रुक सकता है, लेकिन यहां पर इतना वॉल्यूम नहीं है कि अगर कोई और फट जैसी न्यूज आई तो यहां पर यह टिक पाए। तो मेरा तो सीधा फंडा है कि पैसा है तो सब कुछ रुकेगा, पैसा नहीं है तो ये नीचे जाना ही जाना है। तो बात है ये। तो मेरे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है बाईस हजार पांच सौ का लेवल, जहां इसको रुकना चाहिए हंड्रेड परसेंट अच्छी तरीके से मजबूती के साथ। अब शिबा इनु का मैंने बता दिया, शिबा इनु क्यों कर रहा है, क्योंकि वॉयजर की सेलिंग बढ़ रही है शिबा इनु के लिए। फिलहाल करंट में price four time zero eleven nine zero पे चल रहा है, यानी कि तेरह से ये इस पे सीरीज पे आ चुका है। BONE चल रहा है आपका वन पॉइंट सिक्स डॉलर। अब BONE वाले लोगों के लिए यहां पर अपॉर्चुनिटी बनती है। देखिए, मैंने आपको हमेशा बोला है कि एक डॉलर या वन पॉइंट फाइव डॉलर के बीच में जब कहीं आता है तो आप एसआईपी कर सकते हैं।
लेकिन अपना risk कैलकुलेट जरूर करें। अगर आप risk का मैनेजमेंट नहीं करेंगे तो देखिए कहीं ना कहीं आपके लिए मुश्किल हो सकती है। क्रिप्टो करेंसी कभी भी ऊपर चले जाती है और कभी भी नीचे आ जाती है। तो BONE में मैंने आपको टारगेट बता दिया है कि कहां पर आपको ठीक रहेगा करना, कुछ भी जो भी आप ठीक लगे। लेकिन मैं तो अभी आपको यही कहूंगा कि थोड़ा सा और रुकिए, क्योंकि ये जो पैनिक की सिचुएशन बन रही है ना, अभी थोड़ा सा ये मामला रहेगा। यहाँ वेल्स थोड़ा सा गेम जरूर खेलेंगे, लेकिन मार्केट में अभी कुछ ऐसा नहीं है जिससे कि मार्केट अभी ऊपर जाने के कहीं मूड में नजर आए, तो वो चीज़ अभी नहीं नजर आई, थोड़ा सा वेट कर सकते हो अगर आप चाहो तो। लेकिन मैंने आपको टारगेट्स बता दिए हैं, लेकिन यहां पर अपना risk जरूर देखिएगा, वो ज्यादा अच्छा रहेगा। इलॉन डोजिलॉन मास्क ये अभी अपने बिल्कुल न्यूट्रल लेवल पर है, जबकि सब में दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट तक गिर चुका है, लेकिन ये अभी न्यूट्रल हुआ है। तो अभी तक भी इसका ये क्लियर नहीं कि आखिर इसमें कल से चल क्या रहा था। जो भी है मुझे नहीं पता चला, आपको पता चला हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Bitgert सब में गिरावट है, लेकिन Bitgert आपका लगभग साढ़े तीन परसेंट जब मैं वीडियो बना रहा हूं ये ऊपर चल रहा है, यानी ग्रीन जोन में है, और लगभग इसका जो प्राइस चल रहा है zero point zero six time zero double five की सीरीज में चल रहा है। तो यहां पर वही बीरोम वीराइज स्ट्रॉम का जो वो मैसेज चल रहा है इनका, अभी उसकी कोई भी क्लियरेंस नहीं आई है, तो मे भी हो सकता है उसी की कहीं कोई हाइप है जिसकी वजह से इसका प्राइस अभी ग्रीन जोन में है। बाकी पूरा मार्केट आपका दो से ढाई परसेंट, चार परसेंट तक नीचे आ चुका है। और जो लाने वाले हैं वो ये तीन फैक्टर मुझे नजर आते हैं, Mt.Gox, वॉयजर और Coinbase और सीजे binance की आपस की लड़ाई। तो ये कहीं ना कहीं मार्केट में थोड़ा सा पैनिक क्रिएट कर रहे हैं। आप थोड़ा सा वेट एंड वॉच में ही रहें तो ज़्यादा अच्छा है। थोड़ा सा देख लीजिए और कि क्या सिचुएशन और निकल के आती है। बाकी लेवल्स आपके अब काम के हैं, आप वहां पर थोड़ा सा देख सकते हैं अपने बारे में अगर आपको कुछ बाइंग करनी है तो। लेकिन एक बार फिर से वही कि risk मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। क्रिप्टो करेंसी है, पैसा वही लगाएं जो आपको बहुत जल्दी नहीं चाहिए। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।